आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, हमसे पूछा गया यहाँ पर कि यदि ए सदिश यहाँ पर दे रखा है थ्री आई कैप प्लस का फोर जे कैप माइनस का फाइव के कैप और बी सदिश यहाँ पर दे रखा है दो आई कैप प्लस का तीन जे कैप माइनस का के कैप। तो यहाँ पर पहला प्रश्न हमसे कहा रखा है कि जो अदिश गुणनफल है ए डॉट बी और ए क्रॉस बी दूसरा प्रश्न है और ए व बी के बीच में कोण का मान भी हमें ज्ञात करना है। तो ये तीन प्रश्न हमारे पास। तो देखो यहाँ पर ए सदिश लिख देता हूँ। ए सदिश हमारा है तीन आई कैप प्लस का चार जे कैप और माइनस का पाँच के कैप। ये तो हो गया ए सदिश। बी सदिश की बात करते हैं तो बी सदिश हमारा है दो आई कैप प्लस का तीन जे कैप माइनस का के कैप। अब यहाँ से देखो पहला प्रश्न हमारा क्या है ए डॉट बी, मतलब कि हमारा अदिश गुणनफल। तो ए सदिश डॉट बी सदिश, तो ये कैसे होता है? देखो यहाँ पर ए सदिश डॉट बी सदिश होगा हमारा, ए सदिश यहाँ पर लिख देता हूँ तीन आई कैप प्लस का चार जे कैप माइनस का पाँच के कैप, ये तो हो गया ए सदिश। और बी सदिश डॉट करूंगा इसका, ये हो जाएगा हमारा क्या दो आई कैप प्लस का तीन जे कैप माइनस का के कैप, तो ये दूसरा हो गया। अब देखो इन दोनों का गुणनफल कैसे आएगा, इसके आई कैप को इसके आई कैप से गुना किया तो हमारा आएगा यहाँ पर तीन दूनी छः, फिर इसके जे कैप को इसके जे कैप से गुना करेंगे तो ये आ जाएगा चार तिया बारह, और ये दोनों है प्लस में तो प्लस ही आएगा बारह। और हमारे पास क्या है माइनस का ये है और माइनस का ये है, तो माइनस माइनस प्लस हो गया, के कैप को के कैप से गुना किया तो यहाँ पर एक हो गया, और पाँच को यहाँ से के कैप के गुणन से कितना है एक है, तो पाँच एकम पाँच, ये प्लस का पाँच हो गया। तो यहाँ से कितना है बारह पाँच सत्रह तेईस, तो ट्वेंटी थ्री आ गया हमारा ए सदिश डॉट बी सदिश। ऐसे ही दूसरा यहाँ पर हमसे पूछा गया है तो ए क्रॉस बी हमारा कितना आएगा, तो ए सदिश मतलब कि इनका दोनों का सदिश गुणनफल कितना आएगा। तो देखो इसको कैसे निकालते हैं, हम निकालते हैं सारणी की मदद से निकालते हैं इसको हम। तो सारणी कैसे निकालते हैं, ये हमारी सारणी होगी और इसमें आई जे के और उसके नीचे उसके गुणन आई जे के और उसके नीचे इनके जो गुणज है ये तीन है यहाँ पर ए सदिश के लिए, ये चार है और यहाँ पर हमारा माइनस का पाँच है। तो ये तो इसके लिए लिख दिया मैंने। अब ऐसे ही बी सदिश के लिए लिखेंगे तो दो यहाँ पर तीन है प्लस का और यहाँ पर माइनस का एक है इसका गुणज के कैप का। तो ये ए सदिश और बी सदिश मैंने दोनों लिख दिया। अब यहाँ से हमारा ए सदिश और बी सदिश निकल आएगा। तो कैसे निकलेगा, देखो आई कैप को तो आई कैप लेते हैं और फिर ये वाला रो और ये वाला कॉलम हमारा क्या कर देते हैं, सॉरी ये वाला रो और ये वाला कॉलम हम इसको मतलब कि छुपा लेते हैं। और ये देखो चार माइनस का हो गया, इन दोनों को गुना करके, इन दोनों को गुना करके, इन दोनों को गुना करके और माइनस कर देते हैं ये वाला संख्या, ठीक है। तो इस प्रकार करते हैं इसको गुणज। तो आई कैप का गुणज कितना हो जाएगा यहाँ से माइनस का चार, और ये दोनों का गुना करेंगे तो ये माइनस का पंद्रह आएगा, प्लस का पंद्रह हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। यहाँ पर माइनस करना था तो यहाँ पर प्लस हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर माइनस का और जे कैप का गुणज, क्योंकि माइनस का होता है इसके गुणज का, ठीक है। तो ये माइनस का पहले से ले लिया मैंने यहाँ पर।
और देखो यहाँ पर अब इसको और इसको छुपा लेंगे, ये माइनस का तीन हो जाएगा, इन दोनों को गुना करेंगे माइनस का दस, माइनस का दस है और ये माइनस भी करूँगा तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये दस हो जाएगा, प्लस का के कैप का गुणज, तो के कैप यहाँ से कितना आता है, ये देखो तीन दिया नौ और ये आठ, तो नौ माइनस का आठ, ये हो गया। अब इसको हल करेंगे तो यहाँ से हमारे पास कितना है, ग्यारह आई कैप माइनस का, देखो ये कितना है, माइनस का ये प्लस का सात है तो ये माइनस का सात आ जाएगा, सात जे कैप, और ये हमारे पास कितना आएगा, देखो के कैप आ गया, ठीक है। अब इसके बाद देखो ए सदिश क्रॉस बी सदिश भी हमारा निकल के आ गया, ये दूसरा उत्तर हो गया। अब कह रहा है कि इन दोनों के बीच में जो कोण होगा वो हमें ज्ञात करना है, तो ए सदिश और बी सदिश के बीच में जो कोण होगा वो कितना होगा ये पूछा गया। तो देखो तीसरा हमारा उत्तर जो होगा वो कैसे निकालेंगे, तो इसके लिए ऐसे निकाल सकते हैं कि हमारे पास ए सदिश दे रखा है तो ए सदिश का परिमाण कितना हो जाएगा, ए सदिश का परिमाण इस प्रकार लिख देता हूँ, ठीक है। ये हो जाएगा हमारे पास सदिश तो हमें पता ही है ए सदिश कितना है, तीन आई कैप प्लस का चार जे कैप माइनस का पाँच के कैप, तो ए सदिश का परिमाण कितना हो जाएगा, तीन का स्क्वायर प्लस का चार का स्क्वायर प्लस का पाँच का स्क्वायर। ये देखो यहाँ पर तीन चार और पाँच, तो माइनस का ये माइनस का पाँच का स्क्वायर करेंगे तो माइनस का माइनस का प्लस हो जाएगा, तो इसलिए मैंने पाँच का स्क्वायर प्लस में पहले से लिख दिया, वैसे माइनस का पाँच का स्क्वायर है, ठीक है। अब यहाँ से देखो नौ प्लस का सोलह, नौ प्लस का सोलह प्लस का पच्चीस, अब ये कितना होता है, पच्चीस और पच्चीस पचास हो गया, तो पचास रूट में आ गया। या फिर मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूँ कि पाँच रूट दो, ये तो पहला आ गया ए सदिश का परिमाण। अब बी सदिश का परिमाण कैसे निकालेंगे हम, ये निकालेंगे। अब बी सदिश के लिए लिख लेते हैं, तो बी सदिश हमारा क्या था, देखो ये सदिश हमारा बी सदिश ही है, दो तीन और एक, ये गुणज का स्क्वायर कर दूंगा और इनको जोड़ दूंगा, दो का स्क्वायर प्लस का तीन का स्क्वायर माइनस का एक का स्क्वायर। तो यहाँ से मैं लिख सकता हूँ कैसे, दो का स्क्वायर प्लस का तीन का स्क्वायर माइनस का एक का स्क्वायर, तो ये माइनस माइनस प्लस ही हो गया, तो एक का स्क्वायर इस प्रकार लिख देता हूँ, ठीक है, क्योंकि स्क्वायर तो यहाँ पर किसी भी संख्या का माइनस का स्क्वायर करेंगे तो वो प्लस का ही हो जाता है। तो ये दो का स्क्वायर नौ प्लस का चार प्लस का एक, तो नौ और चार तेरह एक चौदह, ये रूट में चौदह आ चुका है। तो ये देखो चार और नौ तेरह होते हैं और प्लस का एक रूट का चौदह, तो ये बीस सदिश आ गया। अब देखो हमें ये तो पता है कि इन दोनों का जो अदिश गुणनफल होता है वो क्या होता है, ए डॉट बी, ए सदिश डॉट बी सदिश। इसको अगर हम खोलेंगे सूत्र हमारे पास क्या होता है, A B cos theta, A B cos theta. तो ये हमारे पास सूत्र है। अब इस सूत्र की मदद से हम निकाल सकते हैं। तो देखो ए बी मतलब कि यहाँ पर ए का परिमाण, ए सदिश का परिमाण, बी सदिश का परिमाण, इस प्रकार लिख देता हूँ, और ये कोस थीटा लिख दिया मैंने, ठीक से लिख दिया, ठीक है। अब इसको आगे हल करेंगे तो कोस थीटा बराबर हमारा क्या होता है, कोस थीटा बराबर ए डॉट बी अगर हमें पता हो उसका बटा यहाँ पर हमारे पास ए सदिश का परिमाण और बी सदिश का परिमाण।
तो इस प्रकार लिख देता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर हमने निकाला था ए डॉट बी, हमने सबसे पहले उत्तर यही निकाला था, ए डॉट बी यहाँ पर कितना है तेईस, तो यहाँ से हमारे पास आ गया तेईस और बटा ये कितना है ए सदिश और बी सदिश, तो ए सदिश हमने पाँच रूट दो, पाँच रूट दो, और यहाँ पर हमारे पास कितना है ये देखो बी सदिश हमारे पास है रूट चौदह, तो ये रूट चौदह हो गया। तो देखो ये तो हम हल कर सकते हैं, तेईस बटा ये देखो चौदह दूनी अट्ठाईस रूट में है, तो अट्ठाईस रूट में हो गया, और ये पाँच है। अब इसको आगे भी हल कर सकते हैं, सात चौका अट्ठाईस होता है, तो यहाँ से देखो दो और निकाल सकते हैं, ये दस हो जाएगा और ये रूट में सात हो जाएगा। तो कोस थीटा बराबर हम लिख सकते हैं कोस थीटा बराबर तेईस बटा ये दस हो जाएगा और ये रूट का सात बचेगा। आगे भी हल कर सकते हैं इसे हम, थीटा बराबर जो कि हमें ज्ञात करना है इन दोनों के बीच का कोण, ये कितना हो जाएगा कोस इनवर्स, कोस इनवर्स तेईस बटा दस रूट सात, ये हमारा इन दोनों के बीच का कोण हो गया। तो ये हमारा अंतिम उत्तर हो जाएगा जो कि तीसरा उत्तर होगा, पूछा गया था हमसे। पहला उत्तर हमारा कौन सा है तेईस, दूसरा उत्तर हमारा क्या है ये सदिश आता है हमारा A dot A cross B, मतलब कि सदिश गुणनफल हमारा ये आता है, और तीसरा उत्तर हमने ये ज्ञात कर लिया कोण उन दोनों के बीच में। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।